आज मैं आपके साथ शेयर करने वाली हूँ रुई जैसे सॉफ्ट, मुँह में जाते ही घुल जाए ऐसे nylon khaman की रेसिपी। अक्सर जब घर पर खमण बनाने की बात आती है ना, तो इसमें इस तरह से जाली नहीं पड़ती है, वो इतने सॉफ्ट नहीं बनते हैं। तो ऐसा कौन सा मेजरमेंट है या ऐसी कौन सी ट्रिक्स है जो हमें फॉलो करनी है जिससे हमारे खमण भी बाहर जैसे हलवाई बनाते हैं ना उसी तरह से बन के तैयार हो। तो आज के वीडियो में आपको ये सारी टिप्स और ट्रिप्स मैं बताने वाली हूँ।
हेलो दोस्तों, मैं हूँ हेतल और kitchen kraft recipe में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। तो चलिए आज की मज़ेदार रेसिपी बनाना शुरू करते हैं।
सबसे पहले लेंगे हम एक cup बेसन यानी कि चना दाल का आटा, जिसे हमें इस तरह से लेवल करके लेना है। और मैंने जो cup इस्तेमाल में लिया है ना वो 250 एम एल वाला है। अगर वजन से आप लेते हैं तो 125 gram आपको बेसन लेना है। और घर में जो हमारे पास रहता है ना बेसन, मैंने आज इसका ही इस्तेमाल किया है। पैकेट वाला बेसन है उससे भी आप ये बना सकते हैं, उसकी रेसिपी भी मैंने आपके साथ शेयर की है। लेकिन अगर आपके पास पैकेट वाला बेसन नहीं है तो आप घर पर जो हम बेसन तैयार करते हैं ना या फिर मार्केट में से लेके आते हैं उससे भी ये बना सकते हैं। तो आपको उसे छान लेना है। छानना बहुत ही कंपलसरी है दोस्तों, क्योंकि उसकी वजह से अगर इसके अंदर कोई लम्स है तो वो चले जाएंगे और इसके अंदर एरिएशन होगा यानी कि हवा भरेगी, जिससे हमारे खमण बहुत ही जालीदार बनेंगे। तो मैंने इसे अभी छान लिया है। आज मैं आपको सारा परफेक्ट मेजरमेंट बताने वाली हूँ, तो ध्यान से ये वीडियो आप पूरा देखना। सभी ट्रिक्स और टिप्स आपके साथ शेयर करूंगी। तो इसके अंदर अभी हम डालेंगे पानी। तो पानी का भी मैं आपको सही तरह से जो मेजरमेंट है ना वो भी बता देती हूँ। तो 3/4 cup हमें पानी लेना है। पानी को हम अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे। इसके अंदर सारा जो मेजरमेंट है ना आपको ठीक इसी तरह से लेना है जैसे मैंने आपको बताया है, तभी आपको बहुत ही बढ़िया रुई जैसे सॉफ्ट और जालीदार खमण घर पर आपके बनके तैयार होंगे। तो आपको बढ़िया सा रिजल्ट मिलेगा। तो पानी को मिक्स कर लेंगे अच्छी तरह से और इतनी क्वांटिटी में से आप 3 से 4 लोगों के लिए ये खमण बना सकते हैं। वजन में देखें तो 500 gram से भी ज़्यादा आपके खमण बनके तैयार होंगे। अब इसमें मिलाते हैं चीनी। तो चीनी यहाँ पर हमें लेनी है 2.5 टेबलस्पून, यानी कि 2 टेबलस्पून भर के और फिर आधा टेबलस्पून। ये जो खमण रहता है ना वो मीठा ही रहता है, तो चीनी इसके अंदर आपको मिलानी है 2.5 टेबलस्पून। अगर आपको कम पसंद है तो आप इसे कम भी कर सकते हैं। आप डालेंगे नींबू सतो यानी नींबू के फूल यानी सिट्रिक एसिड, तो वो हम डालेंगे आधा टेबलस्पून। ये डालना कंपलसरी है, अगर आप इसका इस्तेमाल नहीं करते हैं तो नींबू का रस भी डाल सकते हैं, लेकिन उससे आपको बढ़िया रिजल्ट नहीं मिलेगा। अब इसके अंदर हम डाल देते हैं तेल। तो 2 टेबलस्पून भर के मैंने तेल डाला है। जब भी आप घर पे ये बनाते हैं ना तो ठंडा होने के बाद ये थोड़े से ड्राई हो जाते हैं, तो ऐसा ना हो इसके लिए हमें इसके अंदर मोयन के लिए तेल डालना रहता है।
एक टीस्पून भर के इसके अंदर डालेंगे नमक। नमक आप अपने स्वाद के अकॉर्डिंग डाल सकते हैं, लेकिन मैंने अभी एक टीस्पून डाला है। और वन फोर टीस्पून इसके अंदर डाल देंगे हल्दी पाउडर। अच्छे से मिक्स करेंगे दो से तीन मिनट के लिए, ताकि इसके अंदर जो चीनी और नींबू सत्व है वो मेल्ट हो जाए और इसके अंदर ऐसा करने से हवा भरती है, तब हमारे खमन बहुत ही बढ़िया जालीदार बनते हैं। और इसे बनाकर आपको कम से कम पंद्रह मिनट का रेस्ट देना है। अक्सर लोग क्या करते हैं कि इसे मिक्स करने के बाद तुरंत ही खमन बनाने लगते हैं, तो ऐसा आपको कतई नहीं करना है। आपको इसे पंद्रह मिनट कम से कम रेस्ट देना ज़रूरी है। तो इसे हम पंद्रह मिनट के लिए छोड़ देते हैं, तब तक हम बाकी की तैयारी कर लेंगे। तो यहाँ पर मैंने एक ऐसा मोल्ड ले लिया है जो हाइट वाला है और उसके अंदर हम तेल लगाकर ग्रीस कर लेंगे। आपका जो खमन है ना वो जालीदार तभी बनेगा जब आप इसे कोई हाइट वाले बर्तन के अंदर पकाओगे। अगर आपके पास ऐसा मोल्ड नहीं है ना दोस्तों, तो आप कोई भी पतीला ले लीजिए जो हाइट वाला हो। तेल से ग्रीस करने से क्या होगा कि खमन हमारे जब तैयार हो जाएंगे ना तो बहुत आसानी से अनमोल्ड हो जाएंगे, यानी बाहर निकल आएंगे, बिल्कुल भी टूटेंगे नहीं। खमन बनाने के लिए आपके गैस के अंदर जो सबसे बड़ा बर्नर रहता है ना, उसका इस्तेमाल करेंगे। तो उसे ऑन करेंगे और हाई फ्लेम पर हमें इसकी कुकिंग करनी है। तो पानी को हम पहले ही उबालने के लिए रख देंगे। पानी जब इस तरह से उबलने लगेगा अच्छी तरह से, तब उसके अंदर हम खमन को पकाने के लिए रख देंगे। अभी मैंने इसके अंदर नींबू डाल दिया है ताकि नीचे हमारे जो बर्तन है ना उसके अंदर पानी की वजह से कुछ निशान ना हो। एक इस तरह का स्टैंड रख देंगे। तो पानी अभी बढ़िया से गर्म हो गया है, तो अभी इसके अंदर हम बैटर में सोडा मिलाएंगे। तो जब पानी आपका उबलने लगे उसके बाद ही आपको बैटर के अंदर सोडा मिलाना है। सोडा मिलाने के बाद तुरंत आपको इसे पकाने के लिए छोड़ देना है। तो आधा टेबलस्पून भर के इसके अंदर मैंने खाने का सोडा, जो मीठा सोडा हम इस्तेमाल में लेते हैं ना, वो लिया है। मिक्स करेंगे। जैसे ही आप मिक्स करेंगे ना तो देखिए बढ़िया से हमारा जो बैटर है ना वो फूल के ऊपर आ जाएगा। बहुत ही बढ़िया इसका टेक्सचर हो जाएगा। आपको देख के ही पता चल जाएगा कि आपका खमन है ना अभी इस बार बहुत ही बढ़िया बनने वाला है। तो देखिए फूल के कितना ऊपर आ गया है, इसमें अंदर बहुत बढ़िया से एयर पॉकेट बन गए हैं। तो तुरंत आपको इसे जो मोल्ड हमने रखा था ना उसके अंदर पलट देना है। तो देखिए इसकी हाइट भी पहले से कितनी बढ़ गई है। तो एक cup ही हमने बेसन लिया था, उसमें से 500 gram से भी ज़्यादा आपके खमन बनके तैयार हो जाएंगे, और वो भी इतने आसान तरीके से। तो देखिए बढ़िया इसके अंदर अभी जाली भी आपको दिखाई दे रही है। तो इसे अभी हम पकाने के लिए छोड़ देते हैं। मोल्ड में डालने के बाद तुरंत हमें इसे उबलते पानी के अंदर छोड़ देना है। तो जैसे मैंने बताया, पानी को आप अच्छे से पहले गर्म कर लें, फिर उसके अंदर आप ये रखें, तभी आपके खमन में बहुत बढ़िया जाली बनेगी। जब बैटर को बहुत बढ़िया से गर्मी मिलती है ना, तभी उसके अंदर जाली बनती है।
तो अभी इसे हम ढककर हाई फ्लेम के ऊपर 15 मिनट के लिए छोड़ देंगे। बीच में एक बार भी आपको खोलना नहीं है, 15 मिनट अच्छे से पकने देना है। उसके बाद आप चेक करें 15 मिनट में ये हो जाते हैं। अगर इतना मेजरमेंट आपने लिया है और हाई फ्लेम पर रखा है तो 15 मिनट में हो जाएगा। आप इसे छूकर चेक कर सकते हैं या फिर नाइफ से भी चेक कर सकते हैं, ये बिल्कुल क्लीन आ जाएगा। तो भी हमारा जो खमन है वो तैयार हो गया है। तो इसे हम निकाल देंगे। 2 से 3 मिनट के लिए ठंडा कर लेंगे पहले। 2 से 3 मिनट जब ये ठंडा हो जाएगा ना तो एक प्लेट में इसे पलट देंगे। जैसे ही आप इसे पलटेंगे ना और थोड़ा टैप करेंगे तो बहुत ही आसानी से ये बाहर आ जाएगा। तो देखिए कितनी बढ़िया इसके अंदर जाली बनी है। और अभी जब इसके अंदर हम तड़का लगाएंगे ना तो ये और फूल जाएंगे। सारे जो इसके अंदर एयर पॉकेट बना है ना उसके अंदर पानी भर जाएगा और बढ़िया से आपके खमन तैयार हो जाएंगे। तो इसे अभी 2 से 3 मिनट और ठंडा होने देंगे, उसके बाद इसे कट करेंगे। और जब भी आप इसे कट करें ना तो साइड में इस तरह से हाथ रख दें, क्योंकि ये बहुत ही सॉफ्ट रहता है। तो अगर आप इसे ऊपर से प्रेस करते हैं ना तो साइड में से कई बार ये टूट जाते हैं। तो ऐसे थोड़ा सा साइड में हाथ लगा कर रखें ताकि ये टूटे नहीं। या फिर जिस मोल्ड में आपने इसे पकाया था ना उसमें आप इसे फिर से पलट दें और उसमें कट करें। तो यहाँ पर मैं इसे थोड़े से मीडियम शेप में ही कट कर देती हूँ। आप अपने चॉइस के अकॉर्डिंग इसे छोटे बड़ी साइज में कट कर सकते हैं। तो देखिए मैं अभी आपको एक पीस बताती हूँ कि ये कितना बढ़िया बना है। जब भी आप खमन बनाते हो ना तो उसके अंदर ऐसे एयर पॉकेट बनते हैं। तो आप जब इसे हाथों से प्रेस करेंगे ना तो उसके अंदर जो सारी एयर यानी हवा है वो बाहर निकल आएगी। फिर जैसे ही आप छोड़ देंगे तो सारी हवा फिर से उसके अंदर भर जाएगी। तो यही साइंस रहता है इसका। तो ये बहुत ही बढ़िया से बन के तैयार हो गए हैं और तड़का लगाने के बाद तो ये और फूल जाएंगे। तो अभी क्या करेंगे, इसको हम है ना जो मोल्ड हमने लिया था ना पकाने के लिए उसमें अरेंज कर देंगे। लेकिन आपको इसे उठाकर साइड वाला जो हिस्सा है ना वो ऊपर आए ऐसे रखना है। अक्सर हम लोग क्या करते रहते हैं कि ऊपर वाली जो सतह होती है ना उसके ऊपर ही तड़का लगाते हैं, तो ऐसा हमें नहीं करना है। साइड वाला हिस्सा ऊपर आए ऐसे इसे अरेंज करना है और फिर उसके ऊपर तड़का लगाना है। ऐसा करने से क्या होगा, साइड वाले हिस्से में अगर आप तड़का डालेंगे ना तो तड़का बहुत ही बढ़िया से इसके अंदर एब्जॉर्ब हो जाएगा। तो मोल्ड के अंदर आप इसे अरेंज कर लें जैसे साइड वाली सतह ऊपर आ जाए इस तरह से। अब तड़के के लिए हम क्या करेंगे कि एक तड़का पैन ले लेंगे और उसके अंदर 2 से 3 टेबलस्पून तेल गरम करेंगे, 1 टीस्पून सरसों डालेंगे। सरसों जब चटकने लगे तो डाल देंगे आधा टीस्पून के करीब हींग, थोड़ा सा करी पत्ता, गैस भी मैंने बंद कर दिया है। और इस तरह से लाल मिर्च और हरी वाली मिर्च डालेंगे। मेरे पास लाल मिर्च थी तो मैंने डाली है, अगर आपके पास नहीं है तो सिर्फ हरी मिर्च का तड़का लगा दीजिए। और 3/4 cup के करीब इसके अंदर पानी डाल देंगे। हमने चीनी पहले भी मिलाई थी तो अभी हम थोड़ी सी चीनी मिलाते हैं, तो 2 टेबलस्पून यहाँ पर मैंने चीनी डाली है।
अगर आपको चीनी कम पसंद है तो आप इसे कम भी कर सकते हैं। और थोड़ा सा इसके अंदर हम नमक डाल देंगे क्योंकि हमने पानी डाला है और चीनी भी डाली है, तो समझिए कि वन एट टी स्पून यानी चुटकी भर नमक डाल देंगे। मिक्स कर लेंगे। पानी गर्म है तो चीनी मेल्ट हो जाएगी आसानी से। जब ये तड़का गर्म रहता है ना तभी हमें इसको खमन के ऊपर इस तरह से डाल देना है। आपके खमन ठंडे रहने चाहिए और तड़का गर्म रहना चाहिए। तो सबसे पहले हम क्या करेंगे कि साइड से जो एक एक चम्मच लेके हम पूरा तड़का वाला जो पानी है ना उसके ऊपर डालते जाएंगे। तो एक साथ ना डालें, पहले सारे खमन को एक एक चम्मच पानी इस तरह से आप डाल दें, फिर उसके बाद जो बच जाता है उसे आप फैला दें। ऐसा करने से आपके जो सारे खमन है ना उसमें बहुत ही बढ़िया से पानी एब्जॉर्ब हो जाएगा और कोई भी खमन आपका ड्राई नहीं रहेगा। तो एक एक चम्मच आपको इस तरह से सब खमन के ऊपर डालते जाना है और लास्ट में डाल देंगे थोड़ा सा हरा धनिया। तो अभी हमारे बहुत ही सॉफ्ट स्पॉन्जी रुई जैसे नरम खमन बनके तैयार है। इस तरह से तैयार करने के बाद आप इसे 10 से 15 मिनट छोड़ दें तो आपके खमन इस तरह से फूल जाएंगे और उसके बाद आप इसे सर्व करें। तो दोस्तों, khaman dhokla की रेसिपी आपको कैसी लगी ना कमेंट करके मुझे ज़रूर बताएं। आपके कमेंट हमेशा मुझे मोटिवेट करते हैं। अगर आपको नहीं भी पसंद आया है तब भी आप मुझे कमेंट करके ज़रूर बता सकते हैं। और ऐसी नई नई रेसिपी देखने के लिए अभी तक आपने मेरे चैनल kitchen kraft recipes को सब्सक्राइब नहीं किया है ना तो ज़रूर सब्सक्राइब करें। तो फिर से मिलते हैं नई रेसिपी के साथ।